अच्छा फल तो नहीं देगा, परेशानी होगी, ख्याति भी कम होगी, पैसा भी कम होगा और उसके बाद में मति भी मारी जाएगी, गलत डिसीजन हो गया। अब ये पत्रकार क्यों बने, इस पर बात करनी है कि इनका जो आगे आने वाला जो शो है, जो आ चुका है ब्लैक एंड वाइट, वो चलेगा या नहीं चलेगा। नवीन जिंदल के केस में इनको चौदह दिन के लिए तिहाड़ जेल में भी जाना पड़ा था। ये क्यों हुआ, इस पर हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे। केवल दो सालों में इन्होंने करीब तीन चैनल में अदला बदली करी और निश्चित रूप से ऐसी स्थिति में होता क्या है कि कुछ मामलों में उस व्यक्ति की बुद्धि मारी जाती, मति मारी जाती है। चैनल को छोड़ा है, अभी हम आगे बात करेंगे कि इन्होंने कितने चैनल छोड़े, फिर कितने ज्वाइन किए। पत्रकारों के जीवन में ये सब चलता रहता है। मतलब कुल मिला के बात यह है कि बड़े लोगों की अप्रसन्नता का शिकार बनेंगे। नमस्कार मित्रों, आज हम सुधीर चौधरी जी की जन्म पत्रिका का विश्लेषण करेंगे। मित्रों, सुधीर चौधरी जी एक बड़े पत्रकार हैं और वो अपने शो DNA को लेकर के बहुत चर्चाओं में रहते हैं। अभी वर्तमान में उन्होंने एक न्यूज़ चैनल छोड़ करके कोई दूसरा न्यूज़ चैनल ज्वाइन किया है और उन्होंने एक नया शो शुरू भी किया है जिसका नाम है ब्लैक एंड वाइट। हम आज उनकी पत्रिका की थोड़ी सी चर्चा करेंगे, जिसमें हम उनके पिछले जीवन की थोड़ी बात करेंगे, फिर हम उनके आगे आने वाले समय की भी थोड़ी चर्चा करेंगे। मित्रों, सुधीर चौधरी जी की जो जन्मपत्रिका है वो कुंभ लग्न की है और लग्न में ही गुरु बैठे हैं। दूसरे भाव में कोई नहीं, तीसरे भाव में शुक्र हैं, चौथे भाव में सूर्य और केतु, पांचवें में बुध और शनि, छठे में मंगल हैं जो कि नीच राशि में हैं, सातवें आठवें नौवें में कोई नहीं, दसवें भाव में राहु हैं, ग्यारहवें में चंद्रमा, बारहवें में कोई ग्रह नहीं है। सबसे पहले तो इनके लग्न की बात कर लेते हैं। कुंभ लग्न वाले जो व्यक्ति होते हैं वो स्वभावतः बहुत मेहनती होते हैं, संघर्ष करने वाले होते हैं और इनके जीवन में इन लोगों को कम से कम दया और कृपा से तो कुछ नहीं मिलता। अब यदि आपको जीवन में कोई तरक्की मिली है, कोई पद मिला है, तो कोई ना कोई व्यक्ति तो उसका निमित्त बनेगा, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो दया से ही मिला हो या कृपा से ही मिला हो। हो सकता है कि आप उसके योग्य रहे हों या फिर आपके अलावा उस पद के लिए कोई योग्य व्यक्ति ना दिख रहा हो उस जगह पर, इसलिए आपको पद मिला हो। तो ये कुंभ लग्न वाले जो लोग होते हैं, इनके जीवन में एक चीज़ तो होती है कि ये लोग मेहनती होते हैं, परिश्रमी होते हैं और अपनी मेहनत से, अपनी योग्यता से हर तरक्की, हर प्रगति को प्राप्त करने वाले होते हैं। अब ये पत्रकार क्यों बने? इनका जो वाणी भाव का अधिपति है, दूसरे भाव से वाणी का विचार किया जाता है। वाणी भाव का जो अधिपति है वो लग्न में आकर के बैठा है, यानी कि इनके व्यक्तित्व से वाणी भाव का अधिपति संपर्क कर रहा है। और फिर लाभ भाव का अधिपति भी, जो कि सर्वतोभद्र भाव कहा जाता है, उस भाव का अधिपति भी लग्न में आकर के बैठा है। गुरु ही दोनों भाव का अधिपति है। और उसके बाद में लग्न भाव का जो अधिपति है वो पंचम में गया है, वो भी बुध के साथ में और मिथुन राशि में। ये सबसे बड़ी एक इसमें खासियत है। तो लग्न का अधिपति पंचम में गया तो ऐसा व्यक्ति बुद्धिमान होगा, इंटेलेक्ट का बहुत उपयोग करेगा। और बुध के साथ में बैठा है, बुध की ही राशि में, तो पंचम में यदि बुध बैठ जाए तो ऐसा व्यक्ति बुद्धि के तौर पर, बुद्धि के स्तर पर कभी भी कमजोर होना पसंद नहीं करता।
एक व्यक्ति होता है जो पैसे से मजबूत होने की कोशिश करता है, एक व्यक्ति होता है जो शरीर से मजबूत होने की कोशिश करता है, वो सोचता है कि हम किसी से हारें ना कभी। लेकिन जब यदि बुध पंचम भाव में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति बुद्धि के स्तर पर किसी भी व्यक्ति से हारना पसंद नहीं करता, और यही उसको डर हमेशा बना रहता है कि कभी ऐसा ना हो कि हम बुद्धि के स्तर पर किसी व्यक्ति से हार जाएं। और इसी डर के कारण वो लगातार लगातार पढ़ाई करता रहता है, लगातार अपने दिमाग को तेज करने की कोशिश करता है। इनका लग्नेश पंचम में बैठा, वो भी शनि है, और शनि बुध के साथ में आकर के बैठा, तो ऐसा व्यक्ति रिसर्च करने वाला होता है। पंचम में यदि शनि बैठ जाए तो ऐसे व्यक्ति के जीवन में जो पढ़ाई लिखाई होती है उसमें रुकावटें तो बहुत आती हैं, लेकिन ऐसा व्यक्ति बहुत लंबे समय तक शिक्षा प्राप्त करने वाला होता है। या तो फिर ऐसे लोग पीएचडी आदि करते हैं, शोध करते हैं किसी विषय पर, और या तो फिर ऐसे लोग पत्रकार आदि बनते हैं, या फिर ऐसे किसी प्रोफेशन में जाते हैं जिसमें इनको लगातार पढ़ना पड़ता है। तो पत्रकारिता तो ऐसा ही विषय है कि जिसमें लगातार पढ़ाई करनी ही पड़ती है, लगातार नए विषय को देखना पड़ता है, पढ़ना पड़ता है। तो ये यही कारण है इनका कि ये बहुत प्रखर प्रवक्ता भी हैं और प्रखर पत्रकार भी हैं। इनके पुराने इंटरव्यू यदि आप सुनेंगे, जो किसी किसी पॉलिटिशियन के ये इंटरव्यू ले रहे हैं, तो उसमें इन्होंने बहुत ही अच्छे अच्छे सवाल पूछे हैं और कहीं ना कहीं बहुत तर्कपूर्ण बातें करने वाले हैं ये। अच्छा, अब वाणी भाव का अधिपति जो गुरु है वो लग्न में आया है। तो गुरु जब लग्न में बैठा है यहाँ पर, तो ये सबसे इसमें एक अच्छी बात ये है कि गुरु लग्न में बैठे होने के कारण ये जो हैं, आप इनके व्यक्तित्व को आप जानते हैं, आप इनका DNA शो भी देख चुके होंगे, कभी ना कभी तो आपने देखा होगा। ये सुधीर चौधरी जी हमेशा धार्मिक बातें करने वाले हैं, धर्म को साथ में लेकर के चलने वाले होते हैं, और लग्न में ही गुरु बैठा है, इसी कारण से ये किसी भी व्यक्ति का अपमान नहीं करते कभी भी। और लग्न में यदि गुरु बैठा हो तो ऐसा व्यक्ति प्रभावशाली भी होता है। ये किसी का अपमान नहीं करते, लेकिन कोई व्यक्ति इनका भी अपमान नहीं कर सकता, क्योंकि ये बड़े प्रभावशाली होते हैं। अच्छा, अब ये तो इनकी बुद्धि की बात हो गई। अच्छा, मंगल की जो दृष्टि है वो लग्न पर पड़ रही है, आठवीं दृष्टि। मंगल छठे भाव में बैठा है, नीच का होकर के आठवीं दृष्टि लग्न पर है। एक सूत्र आपको बता देते हैं कि मंगल यदि छठे भाव में बैठा हो और कमजोर हो जाए, उच्च का ना हो या किसी मित्र ग्रह के साथ में या मित्र राशि में ना बैठा हो, या फिर केतु के साथ में ना बैठा हो या राहु के साथ में ना बैठा हो, तो फिर ऐसा व्यक्ति जो होता है ना, वो लड़ाई झगड़े से बहुत दूर रहता है। ऐसा व्यक्ति झंझट पसंद नहीं करता। यदि कहीं पर भी ज़्यादा राजनीति होने लगे, ज़्यादा पॉलिटिक्स होने लगे, तो फिर वो व्यक्ति वहाँ से निकल जाता है। और यही कारण है इनके जीवन में कि जब जब इन्होंने कोई चैनल को छोड़ा है, अभी हम आगे बात करेंगे कि इन्होंने कितने चैनल छोड़े, फिर कितने ज्वाइन किए, पत्रकारों के जीवन में ये सब चलता रहता है। तो जब जब कोई ना कोई ऐसा थोड़ी थोड़ी राजनीति, थोड़ी थोड़ी लड़ाई झगड़े जैसी स्थिति बनी, तो इन्होंने तुरंत छोड़ दिया।
अब अभी क्या कारण बना ये तो परमात्मा ही जाने और वो सुधीर चौधरी जी स्वयं जाने, उससे हमें कोई मतलब नहीं। लेकिन मंगल जो है षष्ठ में बैठा हो तो ऐसा व्यक्ति लड़ाई झगड़े से बहुत दूर रहना चाहता है। कुछ लोग होते हैं ना जो हमेशा कुछ ना कुछ पंचायत करते रहते हैं, किसी ना किसी को फंसाने की कोशिश करेंगे या फिर कुछ ना कुछ नया गेम प्लान चलाते ही रहते हैं। लेकिन मंगल यदि षष्ठ में बैठा हो तो ऐसा व्यक्ति फालतू के झंझटों से बड़ा दूर रहता है, वो राजनीति करना नहीं चाहता, वो शांति से रहना चाहता है। तो ये लोग भी शांति से रहना पसंद करते हैं। ये मंगल इनका षष्ठ में बैठा। अब मंगल की गुरु पर दृष्टि है तो ये बड़े शांत दिखते हैं, बहुत शांत हैं ये। इनसे एक आध बार हमको मिलने का मौका मिला है तो हम हमको लग रहा है कि ये हरियाणा की हिसार की बात है। हिसार में ये किसी कार्यक्रम में आए हुए थे और हम भी वहाँ पर, कोई धार्मिक कार्यक्रम था, हम भी गए थे। तो हमने इनसे कहा कि एक फ़ोटो चित्र लेना है, तो इन्होंने कहा बड़ी छोटी बात है, आइए पंडित जी, तो ऐसा चित्र भी हमने लिया। तो अब वो बहुत पहले की बात, 2007 की बात है, तब वो चित्र भी अब गायब हो गया होगा, फ़ोन भी नहीं था हमारे पास तो उस समय, एक छोटा फ़ोन था वो चाइनीज़ कोई कंपनी का रहा होगा। तो ये बड़े धार्मिक हैं और साथ में विनम्र भी हैं। विनम्र इसलिए हैं क्योंकि शनि की लग्न है और गुरु बैठा है। शनि की लग्न, शनि का कारकत्व क्या है? शनि सेवक है, सूर्य राजा है, शनि सेवक है, शनि सेवा करने वाला है, भृत्य है। तो सेवक की लग्न है और ल, और लग्न में ही गुरु बैठा है, तो ये समझदार भी हैं और विनम्र भी हैं, हमेशा झुक करके सेवक की तरह रहने वाले। लेकिन मंगल की दृष्टि है, गुरु पर मंगल की दृष्टि है, तो यदि अपने सम्मान पर बात बनाए तो फिर पीछे हटने वाले भी नहीं हैं, क्योंकि मंगल पराक्रम का कारक है और मंगल की गुरु पर दृष्टि है, गुरु सम्मान का कारक है। तो सेवक की तरह तो रहते हैं, विनम्र होकर के झुक करके तो रहते हैं, लेकिन यदि अपने सम्मान पर यदि कभी बात बनाए तो फिर ये पीछे भी नहीं हटते, और गुस्सा आ भी जाए तो अपने मन में ही क्रोध को पी जाने वाले होते हैं, लेकिन जाहिर नहीं करते क्योंकि गुरु बैठा है। अब लग्न में मंगल देख रहा है तो गुस्सा तो आता ही है, लेकिन गुरु भी बैठा है तो गुस्से को पी जाते हैं। अब हम ज़्यादा इस पर चर्चा नहीं करेंगे, सीधे हम इनकी दशाओं पर बात करते हैं। अच्छा हाँ, इनका राहु जो है वो कर्म भाव में बैठा है, इसलिए राहु यदि कर्म भाव में बैठा हो, वैसे तो राहु वहाँ पर वृश्चिक राशि में है और पाराशर मत के अनुसार नीच का भी माना जाता है वृश्चिक राशि में, तो राहु वहाँ बैठा है कर्म भाव में। राहु कर्म भाव में बहुत अच्छा माना जाता है और राहु इनका कर्म भाव में बैठा है। यही कारण है कि इनको बहुत बड़े-बड़े उच्च लेवल पर बैठने का और बड़े-बड़े लोगों से मिलने का मौका मिलता है और कहीं ना कहीं ये भारत में तो एक बड़ा, बड़ी पहुंच रखने वाले व्यक्ति हैं ही। अब हम इनकी दशाओं की बात कर लेते हैं। इनका जो जन्म हुआ था 1974 में हुआ और 74 से ही इनकी केतु की दशा चल रही थी, इनका केतु की दशा में जन्म हुआ है। केतु के बाद में इनकी शुक्र की दशा चालू हो गई और शुक्र की दशा इनकी उन्नीस सौ चौरानवे तक चली।
शुक्र की ही दशा में अंतिम जो अंतर था वो केतु का था। शुक्र में जब केतु का अंतर उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ चौरानवे के बीच में चल रहा था, उसी समय में इन्होंने ZeeNews को ज्वाइन किया था एज ए पत्रकार। इन्होंने नौकरी शुरू करी पत्रकार के रूप में और उसके बाद में ये 2003 तक लगातार ZeeNews में ही नौकरी करते रहे। इन्होंने शुक्र की दशा में, शुक्र में केतु का जो अंतर था वो एक साल का समय उसी में बिताया ZeeNews में। उसके बाद में पूरी जो सूर्य की दशा थी इन्होंने वो समय भी ZeeNews में ही बिताया। उसके बाद में इनकी 2000 में, सन 2000 में चंद्रमा की दशा शुरू हुई और तीन साल बाद चंद्रमा में गुरु का अंतर आया और चंद्रमा में जब गुरु का अंतर आया तभी इन्होंने ZeeNews को छोड़ करके और सहारा समय को ज्वाइन कर लिया। अब इनके जीवन में एक बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि इनके जीवन में जब जब गुरु की दशा आई है, वो चाहे अंतर में प्रत्यंतर में जैसे भी आई हो, तब तब इनके जीवन में कुछ ना कुछ बदलाव हुआ है। तो चंद्रमा में जब गुरु की दशा आई तो इन्होंने ZeeNews को छोड़ करके सहारा समय ज्वाइन कर लिया। उसके बाद में 2003 से लेकर के 2005 के बीच में केवल दो सालों में इन्होंने करीब तीन चैनल में अदला बदली करी। पहले सहारा समय, फिर इंडिया टीवी, फिर लाइव इंडिया। गुरु के बाद में इनकी शनि की दशा आ गई थी। चंद्रमा में जो शनि की दशा थी, चंद्रमा इनका लाभ भाव में बैठा है, शनि पंचम में बैठा है, दोनों की आपस में समसप्तक दृष्टि है, एक दूसरे पर परस्पर दृष्टि है। शनि की जब दशा आई तो भी इनको दो साल तक थोड़ा भटकना पड़ा। चंद्रमा में शनि की दशा, चंद्रमा में शनि की दशा बहुत अच्छा फल नहीं देती, वो चाहे कैसी भी स्थिति में हो। चंद्रमा भी अच्छे हों, शनि भी अच्छे हों, तो भी फल खराब ही मिलता है, ऐसा हमने ज़्यादातर पत्रिकाओं में देखा है। तो इन्होंने उसी समय में तीन चार चैनल में अदला बदली करी। उस समय इनका जो समय था वो ज़्यादा ठीक नहीं था, क्योंकि ये सेटल नहीं हो पा रहे थे एक जगह पर, जो कुछ ये अपने जीवन में चाह रहे थे वो नहीं कर पा रहे थे। उसके बाद में इनकी 2010 में मंगल की महादशा आ गई, चंद्रमा की समाप्त हो गई। मंगल की जब महादशा आई, ये जो दशा थी ये इनके जीवन में बहुत टर्निंग पॉइंट रहा इनके लिए। मंगल की जो दशा थी वो पूरी दशा इनके लिए बहुत अच्छा रिजल्ट लेकर के आई, जो कि 2010 में शुरू हुई थी। 2010 से लेकर के 17 तक इनकी मंगल की दशा थी। अब यहाँ पर एक बात बड़ी ध्यान देने की है, इनके जीवन में जब जब गुरु की दशा आई है तब तब इनके जीवन में कुछ ना कुछ नया हुआ है, तब तब इनके जीवन में कुछ ना कुछ तरक्की और प्रगति के रास्ते खुले हैं। 2003 में जब इन्होंने ZeeNews छोड़ करके सहारा इंडिया में आए थे ये, तब भी इनकी चंद्रमा में गुरु की दशा चल रही थी। और उसके बाद में फिर से इन्होंने जब अपने प्रसिद्ध टीवी शो DNA की शुरुआत करी थी, वो भी इन्होंने मंगल में गुरु की दशा में शुरू की थी। गुरु इनके जीवन में जब जब आया है, अंतर प्रत्यंतर में जैसे भी आया, थोड़े समय के लिए भी आया, तो भी इनके जीवन में कुछ ना कुछ बदलाव किया है, कुछ ना कुछ अच्छा किया है।
मंगल की दशा में जब गुरु का अंतर आया 2012 में, तो इन्होंने DNA की शुरुआत करी, जो कि इनका बड़ा प्रसिद्ध चैनल, प्रसिद्ध शो हुआ। लेकिन एक उसमें दिक्कत थी, गुरु की ही दशा में, मंगल में गुरु के अंतर में राहु का प्रत्यंतर था, अंतिम प्रत्यंतर राहु का था। उसमें इनको चौदह दिन के लिए जेल भी जाना पड़ा, नवंबर के महीने में 2012 में। वो कोई समीर आहलूवालिया के साथ में, कोई नवीन जिंदल के केस में इनको चौदह दिन के लिए तिहाड़ जेल में भी जाना पड़ा था। ये क्यों हुआ, इस पर हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे। देखिए, इनका जो मंगल है वो षष्ठ भाव में नीच का होकर के बैठा है और हमने देखा है कि कुंडली में यदि मंगल नीच राशि में हो तो ऐसे व्यक्ति को शासन प्रशासन से संबंधित कोई ना कोई परेशानी जरूर होती है। और यदि मंगल बारहवें भाव में बैठ जाए, नीच का हो उच्च का हो जैसा भी हो, बारहवें भाव में यदि मंगल बैठ जाए तो ऐसे व्यक्ति को शासन प्रशासन से संबंधित परेशानी होती ही है। वो जेल ही जाएगा ऐसा जरूरी नहीं है, लेकिन परेशानी तो होती है। अब इनका जो मंगल है वो बारहवें में नहीं बैठा, लेकिन इनका मंगल षष्ठ में बैठा है, छठे भाव में, और छठे भाव से सीधा सातवीं दृष्टि से मंगल बारहवें भाव को देख रहा है। बारहवें भाव में कोई ग्रह नहीं है, शनि की राशि है। अब इनका मंगल बारहवें भाव को देख रहा है और मंगल पर राहु की दृष्टि है, राहु की नौवीं दृष्टि मंगल पर है। तो यही इनका जीवन में आप देखेंगे तो मंगल की जो महादशा चल रही थी, गुरु की अंतर्दशा चल रही थी और राहु की प्रत्यंतर दशा चल रही थी। मंगल और राहु का कॉम्बिनेशन था, उसी में ये जेल गए थे चौदह दिन के लिए केवल, उसके बाद ये छूट भी आए थे। 2012 में ही इन्होंने DNA शुरू किया, उसके बाद लगातार अभी तक DNA बहुत अच्छा चल रहा था और अभी आगे भी चलेगा। उसके बाद में मंगल की ही दशा में 2015 में बुध का अंतर आया। बुध का अंतर जब आया तभी इनको रामनाथ गोयनका पुरस्कार मिला था, जो कि पत्रकारिता जगत का एक बड़ा पुरस्कार है, वो इनको मिला था। बुध में क्यों मिला, इस पर भी हम थोड़ी चर्चा करेंगे। देखिए, बुध जो है वो इनका अष्टमेश है और पंचमेश भी है, और नवमांश कुंडली में यदि हम बुध को देखें तो बुध जो है वो चौथे भाव में बैठा है, और चौथे भाव से हम परीक्षाओं के जो रिजल्ट होते हैं उसकी बात करते हैं। तो पत्रकारिता का रिजल्ट क्या है? पत्रकारिता का रिजल्ट है पुरस्कार या फिर समाज में ख्याति। तो इनको वही पुरस्कार मिला। मंगल में जब बुध आया तो फिर इनको ये पुरस्कार मिला। अच्छा, मंगल नीच का है, नीच राशि में है, लेकिन फिर भी मंगल इनको अच्छा फल क्यों दे रहा था, इस पर थोड़ी चर्चा करते हैं। मंगल नीच राशि में बैठा जरूर है, लेकिन मंगल जो है वो तृतीयेश और कर्मेश होकर के बैठा है। मंगल की एक राशि कर्म भाव में भी है, कर्मेश होकर के मंगल छठे भाव में आया है, और छठा भाव जो है मंगल उस भाव का कारक है। अच्छा, अब भले ही कारक हो जैसा भी हो, लेकिन है तो नीच का।
लेकिन यदि हम मंगल को देखें तो मंगल नवमांश कुंडली में दसम भाव में ही बैठा है, और इन सबको यदि हम छोड़ दें, जन्मांग और नवमांश को दोनों को छोड़ दें, तो भी मंगल दशमांश कुंडली में, दशमांश कुंडली में मंगल अपनी स्वराशि में, आ, अपनी मूल त्रिकोण राशि में चंद्रमा के साथ में बैठा है, चंद्र मंगल योग बना करके। और दशमांश कुंडली से ही कारोबार, व्यापार, व्यवसाय, कर्म देखा जाता है व्यक्ति का। व्यक्ति कौन सा काम करेगा, कब करेगा, उसको कितना फ़ायदा होगा, कितना नुकसान होगा, इस विषय का जो विचार है वो दशमांश कुंडली से किया जाता है। तो दशमांश कुंडली में इनका जो मंगल है वो बलवान है। यहाँ का जन्मांग का कर्मेश और दशमांश का, दशमांश में मूल त्रिकोण राशि में बैठा है। तो दशमांश कुंडली में मंगल बलवान है, इसी कारण से इनको मंगल की दशा में अपने कर्म को लेकर के बहुत ख्याति मिली, अपने कर्म को लेकर के बहुत प्रसिद्धि मिली और साथ में इन्होंने बहुत प्रगति भी करी उसी उसी समय में। अब इनका जो गुरु है, गुरु पर हम थोड़ी चर्चा करते हैं। गुरु जो है, गुरु जब जब इनके जीवन में आया, कोई भी दशा में आया हो, अंतर प्रत्यंतर में जब भी आया, तब तब इनको इनके ही कर्म के क्षेत्र में कहीं ना कहीं आगे लेकर के गया या फिर इनके जीवन में बदलाव लेकर के आया। वो क्यों लेकर के आया, उस पर भी हम थोड़ी चर्चा करते हैं। सबसे पहली बात तो गुरु जन्मांग चक्र में लग्न में ही बैठा है, और दूसरी बात, जन्मांग चक्र में गुरु जो है वो धनेश और लाभेश होकर के बैठा है। ऐसा व्यक्ति हमेशा ऊट पटांग खर्च करने वाला नहीं होता, हमेशा धन को बचा करके खर्च करने वाला होता है और एक जगह से पैसे कमाने के बाद दूसरी जगह से पैसे कमाने की जुगत में लग जाता है। पैसे कैसे कमाना है इन लोगों को पता होता है। अब यदि हम दशमांश कुंडली की बात करें तो दशमांश कुंडली में जो गुरु है वो कर्मेश होकर के और सप्तम भाव में बैठा हुआ है, और दशमांश कुंडली में गुरु जो है वो लग्नेश भी है। तो दशमांश कुंडली में लग्न भाव का अधिपति गुरु ही है और जन्मांग में गुरु लग्न में बैठा है। तो इसीलिए इनको अपने जीवन में जब जब गुरु की दशा आई तब तब इनको अच्छा फायदा हुआ है। अब जब गुरु में 2012 में जब इनका गुरु में आ, मंगल में गुरु आया तब इन्होंने DNA की शुरुआत करी। फिर 2015 में जब मंगल में बुध आया तब इन्होंने इनको रामनाथ गोयनका पुरस्कार मिला। वो इसलिए मिला क्योंकि बुध इनका बलवान है। अब आगे उसके बाद में 2015 से दो साल और फिर इनकी जो मंगल की दशा थी वो समाप्त हो गई और 2017 से इनकी राहु की दशा आ गई। अब राहु जो है, जैसा हमने बताया कि पाराशर ऋषि के अनुसार राहु नीच राशि में है, कर्म भाव में। तो राहु जब नीच राशि का है और फिर उसके बाद में जन्मांग कुंडली में राहु शनि के नवमांश कुंडली में राहु शनि के नवमांश में बैठा है, तो राहु जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है। और आप इनके जीवन में देखेंगे तो जब से इनके राहु की जो दशा आई है तभी से इनके अपने ही चैनल के साथ में विवाद बहुत ज़्यादा रहे। 2017 से ही चल रहे हैं। जब इनका चैनल, जब इनका शो शुरू हुआ था उसके बाद पाँच छः साल तो अच्छा चला, लेकिन उसके बाद में फिर थोड़े थोड़े इनके मतभेद होने लगे क्योंकि इनकी ख्याति भी बहुत बढ़ रही थी, तो ये कहीं ना कहीं विवादों में फंस रहे थे लगातार।
लेकिन उसमें भी जब राहु की दशा 2017 से चल रही थी, राहु की दशा फिर इनकी 2020 में राहु में राहु का अंतर समाप्त हो गया। अब राहु में राहु के अंतर के बाद 2020 के अक्टूबर महीने में इनकी राहु में गुरु की दशा आ गई। अब ये जो जीवन है, ये जो इनकी दशा है, ये भी बड़ी सोचने वाली बात है। इनके जीवन में जब जब गुरु आया तब तब इनके जीवन में बदलाव हुआ। अब जब इनके जीवन में, अभी वर्तमान की हम बात कर रहे हैं, 2020 में अक्टूबर के महीने में इनकी राहु में गुरु की दशा आ गई। अब गुरु को तो बदलाव करना था, तो अभी 2022 के ये जो साल चल रहा है इसमें अक्टूबर तक, इसी दसवें महीने तक, ये जुलाई चल रहा है, अगस्त सितंबर अक्टूबर, ये तीन महीने और अभी इनकी राहु में गुरु की ही दशा चलेगी। तो राहु में जो इनकी गुरु की दशा है, इसने देखिए आते ही फिर से इनके जीवन में बदलाव कर दिया। तो अभी इन्होंने राहु में गुरु की दशा में फिर से एक नया शो शुरू कर दिया। अब हमें इस पर बात करनी है कि इनका जो आगे आने वाला जो शो है, जो आ चुका है ब्लैक एंड वाइट, वो चलेगा या नहीं चलेगा। अब 2022 में अक्टूबर तक तो इनकी गुरु की दशा है, तो तब तक तो बहुत बढ़िया चलना है क्योंकि गुरु की दशा चल रही है। लेकिन जैसा इनके साथ में पिछले समय में हुआ था 2003 से 5 के बीच में, 2003 में चंद्र में जब गुरु आया तो इन्होंने ZeeNews छोड़ करके और ये सहारा समय में चले गए, और उसके बाद में फिर दो साल तक ये तीन चार चैनल बदलते रहे, एक जगह सेटल नहीं हो पाए। उसके बाद में 2010 में मंगल आया, 2012 में मंगल में गुरु आया तो DNA की शुरुआत करी। अब उसके बाद में अब राहु की दशा आई, तो राहु में जब गुरु आया अक्टूबर में, तो इन्होंने 2022 में ये 19 जुलाई को इन्होंने ये ब्लैक एंड वाइट अपने शो की शुरुआत करी, दूसरे चैनल पे नई पारी शुरू की। लेकिन इनका जो शो है उसके विषय में हमें ऐसा लगता है इनकी कुंडली देख करके कि ये शो चलेगा तो ज़रूर, क्योंकि ये ऐसे समय पर शुरू किया गया है तो ये चलेगा और इनकी ख्याति भी बहुत है तो चलेगा। लेकिन राहु में जब तक गुरु की दशा है 2022 में अक्टूबर महीने तक, बस अभी तीन महीने और, तब तक इनका चैनल, इनका जो शो है वो अच्छा चलेगा। लेकिन जैसे ही राहु में शनि की दशा आ जाएगी, राहु में शनि का अंतर आ जाएगा, जो कि 2022 में ही अक्टूबर के लास्ट समय से, अक्टूबर 27-28 तारीख से शुरू हो जाएगा। तो जब राहु में इनका शनि का अंतर आएगा तब इनको समस्या होगी, तब इनको समस्या होगी, क्योंकि राहु और जो शनि है वो आपस में षडाष्टक योग बना करके बैठे हैं, छः आठ की दूरी पर बैठे हैं। राहु से शनि आठवें घर में बैठे हैं और शनि से राहु छठे घर में बैठे हैं, तो षडाष्टक योग बना करके बैठे हैं। इसी कारण से इनको राहु में शनि की दशा में परेशानी होगी। अब परेशानियां क्या होंगी इस पर बात कर लेते हैं। राहु में शनि का अंतर लंबा होता है, 2022 से 25 तक चलेगा, तीन साल चलने वाला है। तीन सालों में तो बहुत कुछ बदल सकता है।
अब राहु में जब शनि आएगा अक्टूबर के महीने से 2022 में, तब इनकी नौकरी में फिर से झंझट शुरू हो जाएंगे। अभी कुछ ना कुछ राजनीति, कुछ ना कुछ झंझट हुई होगी, तब ये चैनल बदल दिए। अभी इनके साथ में फिर से झंझटें शुरू हो जाएंगी अक्टूबर के महीने से, जो कि 2025 तक चलेंगी। और उसके बाद में अभी जो इनको बड़े-बड़े लोगों का सहारा मिल रहा है या फिर मिला हुआ है, वो सहारा भी नहीं मिलेगा, क्योंकि शनि जो है वो लग्नेश होकर के पंचम में आया है और द्वादशेश होकर के भी पंचम में आया है। तो लग्नेश या द्वादशेश पंचम में आ जाए, इसका फल यही है कि ऐसे व्यक्ति के ऊपर जो बड़े लोगों की कृपा होती है वो कम हो जाती है। ऐसे व्यक्ति को बड़े लोगों की कृपा से वंचित होना पड़ता है और कहीं ना कहीं ऐसा इनके साथ में अभी होने वाला है। अब अभी तक तो सब कुछ ठीक ही चल रहा है, लेकिन अक्टूबर के महीने के बाद में निश्चित रूप से इनको कुछ बड़े लोगों का जो सपोर्ट मिल रहा था वो सपोर्ट नहीं मिलेगा। और उसके बाद में एक चीज़ और है कि राहु में शनि की जो दशा है वो षडाष्टक योग में राहु एक और शनि एक दूसरे से बैठे हुए हैं और शनि जो है वो पंचम भाव में बैठा हुआ है, पंचम में बैठा है, जिस पर गुरु की दृष्टि है। तो गुरु की दृष्टि है तो शनि तो ठीक है यहाँ पर, लेकिन एक चीज़ ये ज़रूर है कि शनि यदि पंचम में बैठा हो और द्वादशेश होकर के बैठा हो, लग्नेश होकर के बैठा हो और उसकी दशा आ जाए, विशेषकर राहु में दशा आ जाए, तो फिर ऐसा व्यक्ति कुछ मामलों में गलत डिसीजन लेने वाला होता है ऐसे समय में। और निश्चित रूप से ऐसी स्थिति में होता क्या है कि कुछ मामलों में उस व्यक्ति की बुद्धि मारी जाती, मति मारी जाती है। मति मारी जाती है हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ऐसे व्यक्ति को कई बार डिसीजन लेने के बाद में फिर पश्चाताप भी करना पड़ता है। लेकिन गुरु की दृष्टि है तो कहीं ना कहीं व्यक्ति संभाल लेता है और फिर पंचमेश के साथ में बुध बैठा है तो भी व्यक्ति संभाल लेता है संघर्ष से, जैसा कि कुंभ लग्न है तो संभाल ही लेता है। लेकिन ये चीज़ ज़रूर है कि इनको पश्चाताप होगा बाद में। और कहीं ना कहीं एक चीज़ और होती है कि राहु में यदि शनि की दशा आ जाए और षडाष्टक में बैठे हों और पंचमेश पंचमेश के साथ में शनि बैठे हों लग्नेश होकर के, तो ऐसे व्यक्ति को व्यवसाय में, व्यापार में भी धक्का लग जाता है कहीं ना कहीं। कोई ना कोई जो उसको फ़ायदा हो रहा होता है या फिर जिस तरह से उसकी जो ख्याति बढ़ रही होती है वो रुक जाती, बाधित हो जाती है। और ये बात आप निश्चित रूप से अभी तीन महीने बाद देखेंगे कि अक्टूबर के महीने से जैसे ही इनकी शनि की दशा आएगी, उसके बाद इनका जो ब्लैक एंड वाइट शो है वो उतना तेज़ी से आगे नहीं बढ़ेगा, वो उसमें फिर एक कहीं ना कहीं रुकावटें आ जाएंगी और कहीं ऐसा ना हो कि इनको अपना शो छोड़ना पड़ जाए। ये हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ऐसा हो सकता है, पश्चाताप करना पड़ जाएगा फिर बाद में।
लेकिन एक चीज़ ये भी है इसमें कि बुध और शनि एक साथ बैठे हैं, जो कि एक अच्छा कॉम्बिनेशन है। तो बुध पंचमेश हैं और लग्नेश और पंचमेश एक साथ बैठे हैं, तो ऐसा व्यक्ति पश्चाताप तो करता है मन ही मन में, उसको ऐसा लगता है कि अरे गलत डिसीजन हो गया, लेकिन वो संभाल लेता है उन चीज़ों को, कहीं ना कहीं उन चीज़ों को मैनेज करने की कोशिश करता है फिर। तो बुध और शनि साथ में बैठे हैं तो इस कारण से ज़्यादा बुरे फल तो नहीं होंगे, लेकिन परेशानी तो फिर भी होगी। अभी इसमें एक चीज़ और हम बताना भूल गए, बता देते हैं। 2022 में अक्टूबर के महीने में राहु में शनि की दशा आएगी और ठीक पाँच छः महीने बाद फरवरी के महीने में 2023 में शनि जो हैं वो कुंभ राशि में गोचर करेंगे, इनकी लग्न में गोचर करेंगे। अभी तो बारहवीं में कर रहे थे मकर में, अब ये 2023 में फरवरी के महीने से लग्न में गोचर करेंगे शनि। तो शनि का गोचर जब लग्न में होता है तो ये साढ़े साती जैसा प्रभाव देता है। तो उसी समय में राहु की दशा, उसी समय में राहु में शनि का अंतर और उसी समय में लग्न में शनि का गोचर अच्छा फल तो नहीं देगा, परेशानी होगी, ख्याति भी कम होगी, पैसा भी कम होगा और उसके बाद में मति भी मारी जाएगी, गलत डिसीजन हो गया, परेशानी होगी, पश्चाताप होगा, ग्लानि होगी। तो यही चीज़ इनके साथ में होगी। और उसके बाद में एक चीज़ और होगी कि जैसे ही राहु में शनि की दशा आएगी और 2023 के फरवरी में जैसे ही शनि का अंतर, शनि का जो गोचर है वो लग्न में शुरू होगा, इनके ऊपर जो बड़े लोगों की कृपा थी वो घट जाएगी और साथ में बड़े लोगों के क्रोध का सामना भी करना पड़ेगा। बहुत जो जो लोग जो लोग इनके ऊपर कृपा करे हुए थे, जो लोग इनको अच्छा मानते थे, जो इनको आगे बढ़ाने की कोशिश करते थे, अब वही लोग इनके ऊपर क्रोध करेंगे, अब वही लोग इनको डांटेंगे, करे तुमने ऐसा क्यों किया, ऐसा क्यों किया, इस तरह की चीज़ें हो जाएंगी। अब वो केवल केवल शो को लेकर के नहीं, बहुत सारी चीज़ें हैं उनको लेकर के भी इनको डांटा जा सकता है, उसको लेकर के भी इनके ऊपर क्रोध किया जा सकता है। मतलब कुल मिला के बात यह है कि बड़े लोगों की अप्रसन्नता का शिकार बनेंगे, बड़े लोगों की अप्रसन्नता का कारण बनेंगे और इसी कारण से दिक्कत होगी। और एक चीज़ ये भी होगी कि जिस तरह की स्वतंत्रता इनके जीवन में थी उस तरह की स्वतंत्रता अब नहीं रहेगी। जिस तरह से ये एक बड़ी स्वतंत्रता के साथ में बड़े निर्भीक होकर के आगे बढ़ रहे थे, उस तरह की स्वतंत्रता अब इनको यहाँ पर नहीं मिलेगी। नए माहौल में, नई जगह पर इस तरह की स्वतंत्रता नहीं रहेगी। कहीं ना कहीं इनको दब करके काम करना पड़ेगा, क्योंकि अभी जो समय है वो ठीक नहीं है। लेकिन हाँ, ये भी है कि 2025 के बाद में राहु में जैसे ही बुध का अंतर आएगा तो फिर इनका समय चेंज भी होगा। लेकिन हाँ, एक बात ज़रूर है कि जिस तरह से DNA बहुत तेज़ी से आगे बढ़ा था, उस तरह से ब्लैक एंड वाइट शो इनका ज़्यादा जल्दी से आगे नहीं बढ़ेगा, इनको बहुत समय लगेगा। अभी 2022 के अक्टूबर तक बहुत अच्छा तेज़ी से बढ़ेगा, इनको लगेगा कि हाँ ग्रो कर रहा है, अच्छा हो रहा है। लेकिन जैसे ही अक्टूबर का महीना आएगा, अक्टूबर के महीने के बाद जैसे ही राहु में शनि का अंतर आएगा, इनका जो शो है उसमें परेशानी शुरू हो जाएंगी। नई जगह पर जहाँ ये गए हैं वहाँ पर भी परेशानी शुरू हो जाएंगी। और 2023 में फरवरी के महीने में जब शनि का गोचर इनके लग्न में होगा तब भी इनके जीवन में परेशानियां शुरू हो जाएंगी। तो अभी आगे आने वाला जो जीवन है वो इनके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है। बस इतना ही हम चर्चा करते हैं, बहुत देर भी हो गई है, अब हमको लग रहा है आधा घंटे करीब हो गए हैं। ये विश्लेषण हमने बहुत ज़्यादा लंबा कर दिया, लेकिन आगे से यदि हम कोई भी कुंडली का विश्लेषण करेंगे तो हम सोचेंगे कि बहुत थोड़े समय में, संक्षिप्त समय में कर दें। मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।